हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे हैं। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो क्या लिखा हुआ है, One Shot Revision, और वो भी उस चैप्टर का जो आप लोग की डिमांड होती है कि मैम ये चैप्टर एक बार वापस से बहुत अच्छे से करा दो। तो यहीं पर हम करेंगे भाई इस चैप्टर का रिवीजन। और चैप्टर क्या है भाई, दिख गया होगा आप सभी को, जीवन की मौलिक इकाई यानी कि कोशिका वाला चैप्टर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये। इसका एक एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है एंड मैं सारे टॉपिक आप लोग के साथ डिस्कस करूंगी। तो जिस, जिस बच्चे ने भी भाई ये क्लासेस देख ली और जिसने अब तक ये लेक्चर को यानी कि इससे पहले वाली क्लासेस नहीं देखी हुई है, ऐसा लगता है कि भाई मैम हमने इसका अभी तक एक भी लेक्चर नहीं देखा है, तो इस क्लास को देखकर बच्चे अपना चैप्टर कर सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से तैयार। तो जैसे कि अगर मैं बात करूं, ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर में सबसे पहली बात यही आ जाती है कि जो ये वर्ड आता है ना कोशिका की, आखिर कोशिका है क्या, सारा खेल तो इसी का है। फिर बात आती है कि भाई इसकी खोज किसने करी है, इसको सबसे पहले किसने देखा, इसमें होता क्या क्या है, ये सब चीजें यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप पढ़ते हो अपनी बॉडी के बारे में, यानी कि भाई कैसे बनी है हमारी बॉडी यार, हमारे मतलब क्या क्या चीजें हैं, तो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है, तो जानेंगे यहाँ पे। एंड उससे पहले एक बार यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ आपकी क्लासेस का टाइम टेबल। तो class 9 Hindi Medium आपका इवनिंग का जो टाइम टेबल है वो आपका भी यहाँ पे देख सकते हो सामने ही है। शाम को पाँच बजे आपकी इंग्लिश की क्लास होती है, छः बजे आपकी साइंस की होती है, सात बजे आपकी मैथ्स, आठ बजे होती है सोशल साइंस, ओके है। और वहीं पे मॉर्निंग भी आपकी क्लासेस चल रही हैं, यानी कि भाई आपकी इवनिंग और मॉर्निंग दोनों टाइम पे क्लासेस चल रही हैं। जिस भी टाइम आपको बेटर लगता है आप उस टाइम यहाँ पे क्लासेस को ले सकते हैं। तो सवा सात बजे आपकी होती है साइंस की सुबह, जो कि ट्यूसडे, थर्सडे एंड सैटरडे को होती है। वहीं पे मैथ्स की जो क्लास होती है मंडे, वेंसडे एंड फ्राइडे को होती है। नौ बजे आपकी एसएसटी की यानी कि मंडे, वेंसडे एंड फ्राइडे होती है और बाकी दिन होती है आपकी इंग्लिश की क्लास। तो ये है आपकी रेगुलर क्लासेस का टाइम टेबल। तो आप इसके अकॉर्डिंग अपनी क्लासेस को बहुत अच्छे से ले सकते हैं और कर सकते हैं एग्जाम की तैयारी। तो चलिए एक बार यहाँ पे देख लेते हैं भाई, इस पूरे चैप्टर में अगर हम बात करें टॉपिक कौन-कौन से हैं, तो यहीं पे सबसे पहले मैं आपको टॉपिक बता देती हूँ। तो भाई यहाँ पे सबसे पहले जब आप अपनी NCERT खोलते हो या फिर अपनी कोई भी बुक, तो सबसे पहले यही चीज आती है कि कोशिका और इसकी खोज, कि भाई क्या है ये, और यहाँ पे कौन से साइंटिस्ट थे जो इसमें इन्वॉल्व थे, कि किसने किस चीज को खोजा। नेक्स्ट आ जाता है प्लाज्मा झिल्ली। प्लाज्मा झिल्ली, केंद्रक और कोशिका द्रव्य, ये कोई नई चीज नहीं है। जब आप यहाँ पे पढ़ोगे ना कोशिका को कि आखिर है क्या, तब ये नाम आपको ऑटोमेटिकली सुनने को मिल जाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग कोशिका और इसकी खोज को देखेंगे, देन प्लाज्मा झिल्ली और केंद्रक, और लास्ट में आएगा कोशिका द्रव्य। और ये कोशिका द्रव्य पता है क्या है, इसी में होते हैं सारे के सारे आपके कोशिकांग। अब बच्चे बोलेंगे मैम कोशिकांग क्या, यानी कि इंग्लिश में बोलते हैं सेल ऑर्गेनल। जैसे आपके आपने सुना होगा राइबोसोम, क्लियर? आपने यहाँ पे सुना होगा अंतःप्रद्रव्य जालिका, साथ ही साथ माइटोकॉन्ड्रिया। यानी कि कहने का क्या मतलब है? कहने का मतलब ये है गाइज यहाँ पे कि भाई यहाँ पे जो सेल ऑर्गेनल्स यानी कि जो कोशिका के अंग होते हैं, क्लियर, वो इस कोशिका द्रव्य में होते हैं। ठीक है, क्या इतनी चीज क्लियर है? तो भाई आज तो हम आपको पता ही लगा हो गया कि भाई कोशिका और इसकी खोज तो पढ़ने ही वाले हैं, और प्लाज्मा झिल्ली और केंद्रक को भी मैं आपको पढ़ाऊंगी। चलिए, तो सबसे पहले आपको दिख रही है कोशिका और इसकी खोज। मैं मुझे इतना अच्छे तरीके से, वैसे मुझे पता है कि भाई बच्चे इसका आंसर हंड्रेड परसेंट मुझे दे सकते हैं। अच्छा, अगर मैं बात करूं कोशिका की, तो क्या है कोशिका? अगर सिंपल वर्ड में आपसे पूछूं क्या है, तो आप मुझे क्या बोलोगे कि क्या है? चलिए बताइए क्या बोलेंगे आप मुझे बहुत ही सिंपल शब्दों में कि सबसे पहले मैंने आपसे यही पूछा है, कोशिका आखिर है क्या? Question mark. यार इसका आप आंसर दे सकते हो। सबसे अगर मैं बात करूं बायो का, ये फर्स्ट चैप्टर होता है एंड सबसे पहला हेडिंग यही आती है कि कोशिका है क्या, तो क्या बोल सकते हैं आप? तो चलिए जानते हैं, बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। कोशिका क्या है? अगर मैं सिंपल भाषा में बोलूं तो ये वो है जिससे हम बने हैं। क्लियर? हमारा शरीर किसका बना है? कोशिकाओं से बना है। क्यों? सबसे पहले होता क्या है बच्चा कि जो कोशिका होती है ये किसको बनाती है? कोशिका बनाती हैं। बहुत सारी कोशिकाएं यानी कि कोशिकाओं का समूह बनता है ऊतक। ऊतक जब मिलते हैं तो क्या बनते हैं भाई? अंग बनते हैं। और अंग जब मिल जाते हैं तो क्या बन जाता है? अंग तंत्र बन जाता है। क्लियर है? क्लियर है बच्चा? बिल्कुल। चलिए, तो कोशिका क्या हुई एक तरीके से? बिल्कुल हमारे शरीर की संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई क्या हो जाती है भाई? संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई। गाइज ये क्लास जिस बच्चे ने देख ली उसका चैप्टर बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और जो बच्चे मिस करेंगे यानी कि भाई वो मिस ही कर देंगे, फिर उनको ये रहेगा कि फिर वो ढूंढते रहेंगे कि मैम लेक्चर कहाँ पे है, लेक्चर कहाँ पे। तो मैं पहले ही बोल रही हूँ, क्लास को जो बच्चा अच्छे से पूरे तरीके से देख लेगा वो इसको बहुत अच्छे से कर जाएगा। क्लियर है? तो यहाँ पे चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ये क्लियर नहीं होगा तो बायो के आगे के जो भी चैप्टर आएंगे, टिश्यू आए चाहे यानी कि ऊतक या फिर जीवों में विविधता, वो भी क्लियर नहीं हो पाएंगे। तो उसको क्लियर करना बहुत ज्यादा जरूरी है। हाँ जी, हमने इसको बोला शरीर की संरचनात्मक, भाई हमारा क्या है ये व क्रियात्मक इकाई। क्यों? क्योंकि ये हमारे शरीर को एक संरचना प्रदान कर रही है, ठीक है। और साथ ही साथ हर कोशिका का क्या होता है भाई, हर कोशिका का अपना एक मुख्य कार्य होता है। जैसे टीचर का काम क्या है? पढ़ाना, क्लियर। डॉक्टर का काम क्या है? इलाज करना। उसी तरीके से यहाँ पे हर कोशिका का अपना काम होता है।
क्लियर है? इसीलिए इसके लिए एक लाइन बोल देते हैं भाई कि ये क्या है, हमारे शरीर की संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई। इतनी चीज क्लियर। तो सबसे पहले ये तो पता लग गया कि भाई कोशिका तो वो है, यानी कि वो संरचना है जिससे हम बने हैं। अब यहाँ पे एक पॉइंट और ऐड करते हैं। अच्छा, पता है जीव विज्ञान में बहुत सारी चीजें होती हैं, अलग अलग इसको बांटा गया है। जैसे भाई आपका अगर हम बात करें यहाँ पे आपका जंतु विज्ञान भी है, वनस्पति विज्ञान भी है, उसके अलावा भी इसकी बहुत सारी यहाँ पे ब्रांचेस यानी कि शाखाएं आती है। तो वो शाखा जिसमें आप सिर्फ कोशिकाओं के बारे में पढ़ेंगे उसको बोलते हैं क्या? उसको बोलते हैं कोशिका विज्ञान। क्लियर? क्या बोलते हैं? कोशिका विज्ञान, या आप उसको बोल सकते हो साइटोलॉजी। क्लियर? क्या बोलते हैं? या हम उसको बोल सकते हैं साइटोलॉजी। क्या ये चीज क्लियर? बिल्कुल। अच्छा, यहाँ पे कितने पॉइंट क्लियर हो गए? नंबर वन पॉइंट कोशिका क्या है, एंड सेकंड कोशिकाओं का अध्ययन क्या कहलाया जाता है, कोशिका विज्ञान या साइटोलॉजी। इतने पॉइंट हो चुके हैं, बिल्कुल क्लियर। अब यहीं पे हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो नेक्स्ट हेडिंग जैसे कि आपको दिख रही है, इसकी खोज। अगर मैं आपसे पूछती हूँ कि भाई किसी को पता है कि सबसे पहले किसने देखा है, तो सबसे पहले मैं बोल रही हूँ कि बच्चों के हैंड्स अप होने चाहिए कि यस मैम हमें पता है, क्योंकि मैंने बहुत बार पढ़ाया है। एंड जिन बच्चों को नहीं पता है तो वो आज की क्लास में जान जाएंगे बहुत अच्छे तरीके से। अच्छा, कुछ आइडिया कि कौन है, चलो बता देते हैं। रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने सबसे पहले कोशिका को देखा। क्लियर है? कोशिका को सबसे पहले अगर बात की जाए, क्योंकि भाई हर किसी ना किसी एक चीज की जो अगर हम बात करें खोज की, तो कोई ना कोई स्टार्ट करता ही है। तो यहाँ पे कोशिका के बारे में भाई किसी ने किसी ने तो बताया था कि भाई अगर एक शरीर बना है तो किससे बना है, तो यहीं पे ये चीज सबसे पहले बताई कि भाई किसने, कि आपके आए रॉबर्ट हुक, और उन्होंने बोला कि भाई किससे बने हैं हम, कोशिकाओं से बने हैं। लेकिन तब तक आधी चीजें क्लियर नहीं थी। वो चीजें क्या क्लियर नहीं थी तो वो तो हमें जानकारी पता लगेगा। आपको ये चीज पता लग चुकी है कि भाई रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले कोशिका को देखा। अब यहाँ पे बात आई तो पता हुआ क्या था, माइक्रोस्कोप जो थे ना उनकी खोज बहुत पहले हो चुकी थी, लेकिन रॉबर्ट हुक ने पता है क्या किया, उन्हीं में कुछ चेंजेस किए उसी माइक्रोस्कोप में और अपने से एक बना दिया, तो वहीं पे नाम दे दिया गया क्या कि स्वनिर्मित सूक्ष्मदर्शी की सहायता से। किससे? स्वनिर्मित सूक्ष्मदर्शी की सहायता से। किसको भाई, कहां पे की थी आखिर कोशिका की खोज? हाँ जी, क्या बोले तो बेटा कॉर्क ऊतक। और मैंने अभी एक चीज बताई थी कि जो ऊतक होता है वो कोशिकाओं का समूह है। तो रॉबर्ट हुक ने क्या किया कि कॉर्क ऊतक की छाल को इसकी छाल को जब किसमें भाई, स्वयं निर्मित, क्योंकि उन्होंने खुद से चेंजेस कर दिए और नाम दे दिया कि भाई खुद से बनाया है, तो यहीं पर स्वयं निर्मित सूक्ष्मदर्शी की सहायता से कॉर्क ऊतक की छाल को जब इस माइक्रोस्कोप में देखा तो उन्हें एक स्ट्रक्चर दिखाई दी थी। वो संरचना क्या थी, ध्यान से देखना, मैं आपसे पूछूंगी ये किसकी तरह दिख रही है। अच्छा, ये किसकी तरह दिख रही है, यहाँ पे इस तरीके से कुछ स्ट्रक्चर उन्हें दिखाई दी। कुछ बच्चे बोलेंगे भाई मैम ये दीवार जैसी है, कुछ बोलेंगे मैम ये मधुमक्खी के छत्ते जैसे, तो, तो ये दो लाइन आपको दिखती है। यानी कि जब रॉबर्ट हुक ने स्वयं निर्मित सूक्ष्मदर्शी की सहायता से इस कॉर्क ऊतक की छाल को देखा तो उन्हें दिखाई दी कुछ छोटे छोटे कमरे जैसी रचनाएं। क्लियर है, जो बिल्कुल आपके सामने है। तो इस तरीके से उन्हें दिखाई दी और इन्हीं को नाम क्या दे दिया गया भाई, वहां पे नाम दे दिया गया कोशिका। क्लियर, क्या दे दिया, कोशिका। तो बेटा 1665 में सबसे पहले रॉबर्ट हुक ने कोशिका की कर दी थी खोज। अब वहां पे जुड़ते चले गए और साइंटिस्ट, क्यों? क्योंकि भाई जब एक चीज की खोज शुरू हो गई तो और साइंटिस्ट को लगा अरे ये ये क्या नई चीज निकल कर आई है। जैसे जैसे वहां पे साइंटिस्ट बढ़ते गए हुआ क्या भाई, एक के बाद एक साइंटिस्ट, एक के बाद एक साइंटिस्ट, तो कुछ मेन साइंटिस्ट थे। अब देखते हैं उनके बारे में कौन कौन थे। तो ये चीज क्लियर हो चुकी है ना गाइस कि रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले कोशिका को देखा। अब यहाँ पे एक पॉइंट अटका कि भाई रॉबर्ट हुक ने कैसी कोशिका को देखा, क्योंकि बाद में आ चुके थे एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक, और एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने क्या बोला, इन्होंने इन्होंने पता लगाया था जीवित कोशिकाओं का। किसका गाइस, जीवित कोशिकाओं का पता लगाया। तो भाई एक चीज सोचो कि जी, जब जीवित कोशिकाओं का पता लगाया तो वहां पर क्या सबके माइंड में एक बात क्लिक नहीं करी होगी कि भाई रॉबर्ट हुक ने किस कोशिका को खोजा था? तो फिर बिल्कुल राइट, रॉबर्ट हुक ने खोजा था बेटा मृत कोशिका को। क्लियर, किसको? मृत कोशिका की खोज की थी। अरे यार एक चीज सोचो, बिल्कुल मृत कोशिका की खोज की थी, यानी कि क्या हम यहाँ पे कह सकते हैं कि भाई जो ये कॉर्क ऊतक होता है, अब ऊतक है, सिंपल सी बात है गाइस, किससे बना होगा? कोशिकाओं से। यानी कि कॉर्क ऊतक की कोशिकाएं कैसी होती हैं? मृत होती है। एक पॉइंट यहाँ क्लियर हो गया। तो बहुत सही भाई, 1665 में रॉबर्ट हुक ने किसका? मृत कोशिका का पता लगाया, क्योंकि जीवित का तो एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने लगाया था। क्या इतना पॉइंट क्लियर है अच्छे से? बहुत अच्छे तरीके से। चलिए, क्या अब आपके माइंड में एक बात और क्लिक नहीं करी क्या कि भाई ठीक है मृत पता लग गई, जीवित, लेकिन दोनों में डिफरेंस क्या होता है, ये किसने पता लगाया, और साथ ही साथ क्या कोशिका में कुछ और चीजें भी होती हैं। तो धीरे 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 सब बातें क्लियर होती चली गई। जैसे होता है ना भाई पिक्चर बिल्कुल अब क्लियर है, तो ऐसे ही धीरे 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 साइंटिस्ट जुड़ते गए, बातें होती चली गई क्लियर। तो एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक जो थे उन्होंने बहुत ही अच्छे किस्म के माइक्रोस्कोप से क्या करा भाई, जीवित कोशिका का पता लगा लिया। अब उसके बाद आए रॉबर्ट ब्राउन, क्योंकि कोशिका की खोज हो चुकी थी और मैंने बोला साइंटिस्ट लाइन से जुड़ते जा रहे थे, तो दो साइंटिस्ट यहाँ पे क्लियर हुए, Robert Hooke, Antony von Leeuwenhoek.
अब धीरे धीरे हुआ क्या, आए कौन? Robert Brown. And Robert Brown ने 1831 में, किसमें? 1831 में किसका भाई? केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस का पता लगाया। किसका पता लगाया? केंद्रक का यानी कि न्यूक्लियस का। अब सोचो ये कहां देखा होगा? हम्म, तो हुआ क्या था कि जो रॉबर्ट ब्राउन थे, एक ना बेटा पौधा होता है ऑर्किड, इसको ऑर्चिड भी कह देते हैं इंग्लिश में। तो इसकी मूल, अब बच्चे बोलेंगे मैम मूल क्या होता है, तो बेटा जड़ यानी कि जो रूट होती है उसमें केंद्रक को देखा। तो यहाँ पे रॉबर्ट ब्राउन ने बोला कि भाई कोशिका के अंदर ना कुछ एक, एक और संरचना होती है, एक बिंदु जैसी नहीं दिखाई दी। इनको ये क्लियर नहीं था कि भाई ये अच्छे तरीके से कैसा दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे केंद्र की खोज हो चुकी थी। और केंद्र क्या है? कोशिका का नियंत्रण कक्ष। क्यों? क्योंकि एक कोशिका में जितनी भी चीजें हो रही है कौन कंट्रोल करेगा भाई? केंद्रक करेगा, इसीलिए क्या है? नियंत्रण कक्ष है। चलिए तो ये चीज यहाँ पे क्लियर। तो रॉबर्ट ब्राउन ने किसको 1831 में केंद्रक का पता लगाया, किसमें? कि भाई कोशिका के अंदर एक बिंदु जैसी रचना होती है जिसको हम बोलते हैं केंद्रक, और इसको कहाँ पे? ऑर्किड जो पौधा यानी कि जो पादप होता है उसकी जड़ यानी कि मूल में देखा। अच्छा, तीन साइंटिस्ट बिल्कुल क्लियर हैं, बिल्कुल क्लियर, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलो फिर आगे बढ़ो। यहाँ पे अभी भी यहाँ पे एक सस्पेंस बना हुआ था क्या कि जीवित और मृत में क्या फर्क है, कौन बताएगा इसको? बात यहाँ पे अटकी, ठीक है। तो केंद्रक तो हो चुका था कि भाई कोशिका के अंदर केंद्रक है, और आप देख रहे हो पीछे कोशिका थी और बीच में जो पिंक कलर का दिख रहा है ये केंद्रक था। लेकिन ये मृत और जीवित का कॉन्सेप्ट किसने क्लियर किया? तो ये जो क्लियर किया था वो क्या था? पुरकिंजे ने। और पुरकिंजे ने टर्म दिया जीवद्रव्य। बच्चे बोलेंगे मैम ये जीवद्रव्य क्या होता है? इंग्लिश में इसको बोला जाता है प्रोटोप्लाज्म। तो इसको लिख लीजिए आप, क्योंकि काफी बच्चों को पता नहीं होता है, ठीक है, प्रोटोप्लाज्म। चलो अब जीव द्रव्य यानी कि प्रोटोप्लाज्म ये क्या था, इसके लिए एक लाइन कही जाती है क्या? जीवन का भौतिक आधार। तो अगर कोई आपसे क्वेश्चन पूछे जीवन का भौतिक आधार क्या है, तो आप क्या बोलोगे? तो आप बिल्कुल बोलोगे प्रोटोप्लाज्म यानी कि भाई जीव द्रव्य। लेकिन इतना बड़ा टाइटल इसको दिया क्यों, आखिर ये था क्या? तो अभी हम मैंने बोला था कि भाई एक सस्पेंस बना हुआ था कि एक मृत और जीवित कोशिका का, तो पुरकिंजे ने आके टर्म दिया जीव द्रव्य। और यहाँ पे क्या क्लियर हुई चीज कि भाई सुनो कि जहां पर होती है जीव द्रव्य की उपस्थिति वो है एक सजीव यानी कि जीवित कोशिका, और जहां नहीं है वो क्या है? एक मृत। केंद्रक जब अंदर दिखा तो मैंने आपको बोला कि भाई वहां पे बहुत सारे साइंटिस्ट थे, कोई एक साइंटिस्ट नहीं था। जब कोशिका खोज हो चुकी थी वहां पे और साइंटिस्ट लग चुके थे कि और इसमें क्या नई चीज है। तो धीरे धीरे ये कॉन्सेप्ट क्लियर होते गए। एंड यहाँ पे फिर और साइंटिस्ट आए जैसे आपके मैथियास जैकब श्लाइडेन, इन्होंने दिया था कोशिका सिद्धांत, लेकिन यहाँ पे जो ये टर्म था जीव द्रव्य, ये इसने आके सारी चीजों को कर दिया था क्लियर। अब बच्चे बोलेंगे मैम कैसे, तो सबसे पहले एक पॉइंट नोट डाउन करें सभी। क्या नोट डाउन करना है कि भाई जीव द्रव्य जहां पर उपस्थित होता है वो कैसी होती है, जीवित कोशिका, और जीव द्रव्य जहां पर नहीं है वो कैसी है, मृत कोशिका है। लेकिन बात आई कि ये जीव द्रव्य था क्या, क्या आपने ये पॉइंट नोट डाउन किया यहाँ पे? बिल्कुल। चलिए तो भाई अब यहाँ पे जानो आखिर जीव द्रव्य क्या था। हाँ जी, जीव द्रव्य। अच्छा मैं यहाँ पे तीन नाम लिख रही हूँ, ठीक। मैंने आपसे बोला ना अभी कि धीरे धीरे साइंटिस्ट लग चुके थे कि किसके अंदर है क्या आखिर। तो यहीं पर सबसे पहले प्लाज्मा झिल्ली, ओके, यानी कि इंग्लिश में बोलते हैं इसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन। नेक्स्ट आ जाता है गाइज यहाँ पे आपका केंद्रक, एंड लास्ट में हम लिख रहे हैं कोशिका द्रव्य। तो बच्चा ये तीनों मिलकर कहलाए जाते हैं क्या, ये तीनों मिलकर कहलाए जाते हैं जीव द्रव्य। और एक जैसे भाई बोलते हैं ना कि आपको पता लग जाता है कि भाई एक खाली बर्तन एक भरे बर्तन में फर्क होता है, उस तरीके से एक जीवित और एक मृत कोशिका में क्या फर्क था इस जीव द्रव्य का था कि भाई जहां पर ये है, क्लियर, कि जहां पर ये होती है वो क्या है भाई, वो जो कोशिका है वो तो कैसी है, एक जीवित कोशिका है, लेकिन जहां पे नहीं है वो कैसी है, वो मृत। तो ये क्या थे, तो बहुत ध्यान से सुनो। यहाँ पे अभी ये एक स्ट्रक्चर है, ये एक संरचना है यहाँ पे, ठीक है। ये जो मैंने बनाई है ये है आपकी प्लाज्मा झिल्ली, ओके, क्या है, प्लाज्मा झिल्ली। वहीं पे इसके अंदर केंद्रक भी है, तो बेटा ये रहा यहाँ पे केंद्रक, बिंदु जैसी रचना, और हमने पता है कि भाई इसके अंदर कोशिका द्रव्य भी है, तो ये रहा यहाँ पे कोशिका द्रव्य, लिख देते हैं इसको भी यहाँ पर कोशिका द्रव्य, ओके, ये चीज क्लियर है। तो ये तीनों चीजें होती हैं किसमें, एक जीवित कोशिका में। इसके बाद जब जो साइंटिस्ट आए थे यहाँ पे भाई मैथियास जैकब, आपके श्लाइडेन तथा श्वान, तो आपके श्लाइडेन जो श्वान थे ये दोनों अलग अलग से थे, एक आपके प्लांट से थे तो भाई एक एनिमल से। एक बोल रहे थे कि भाई प्लांट जितने भी हैं, जितने भी पौधे हैं वो सब सेल से, कोशिकाओं से बने हैं, क्योंकि पौधे भी सजीव में ही आते हैं। एक ने बोला कि भाई जितने भी जंतु हैं वो कैसे हैं, वो सजीव में, यानी कि भाई वो भी सजीव में आते हैं कि भाई वो भी कोशिकाओं से ही बने। अब कहानी यहाँ अटक गई, कैसे अटकी? एक कह रहे हैं कि कोशिकाओं से, वो भी कह रहे हैं, दोनों को कहीं ना कहीं पता था कि वो भी सही कह रहे हैं और वो भी सही कह रहे हैं। अब करें क्या, तो भाई कुछ तो करना था, तो दोनों ने थोड़ी डील वील कर ली, हाथ वाथ मिला लिया और बोल दिया कि देखो अलग अलग चलेंगे तो कुछ फायदा नहीं है, एक लाइन में चलेंगे तो फायदा है। तो इन्होंने फायदा ही दिया, भाई इंसान भागता कहाँ है, जहाँ फायदा है, तो उनको दिखा फायदा और ये बढ़े आगे। तो वहां पे इन्होंने क्या बोला कि पौधे और जितने भी जंतु हैं वो सभी किससे बने हैं, कोशिकाओं से। और वहीं पे ये जो लाइन उन्होंने बोली यही उनका बन गया था क्या, कोशिका सिद्धांत।
क्या बन गया था? कोशिका सिद्धांत बन चुका था। क्लियर है? अब कोशिका सिद्धांत हुआ तो धीरे धीरे यहाँ पे और बात आगे बढ़ी और आगे बढ़ने पर क्या हुआ, आगे बढ़ने पर यहाँ पे एक साइंटिस्ट और आए थे एंड वो थे कौन भाई? वो थे रुडोल्फ विर्चो। रुडोल्फ विर्चो ने आके कहा कि पता है क्या बोला इन्होंने? बोला सिंपल कि यार एक बात बताओ, तुम बोल रहे हो कि भाई सभी पौधे उससे बने कोशिका से, सभी जंतु कोशिका से बने, क्या तुमने किसी ने ये बताया है कि क्या ये कोशिका आ कहाँ से रही, क्या एक ही कोशिका पूरी जिंदगी भर चलती है या फिर नई नई बनती है? फिर वहां सब सोचने पड़ गए, किसी के पास जवाब नहीं था। जवाब किसने दिया? रुडोल्फ विर्चो ने। कि भाई रुडोल्फ विर्चो ने क्या बोला? इन्होंने बोला कि कोशिका क्या होती है? कोशिका होती है विभाजित, क्लियर, यानी कि बढ़ती है, और जो नई कोशिकाएं बनेंगी वो अपनी पुराने वाली सेल से ही बनती हैं। क्लियर है? ध्यान से देखो, ये कोशिका है, अभी धीरे धीरे बढ़ती है, सबसे पहले केंद्र कोशिका द्रव्य बढ़ गई, इस तरीके से ये क्या होती है भाई, नई नई कोशिकाएं बनती हैं। यानी कि हम कह सकते हैं कि भाई हमारे शरीर में हर समय नई नई कोशिकाएं बनती रहती हैं, ठीक है, और पुरानी कोशिकाएं मरती रहती हैं। क्लियर? तो यहां तक आके सारी चीज क्लियर हुई थी। कोशिका पता लग चुका है क्या है, हमें ये पता लग चुका है यहाँ पे कि इसकी खोज किसने की है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे अगर हम बात करें आपके जीवों की, तो भाई जीव भी तो अलग-अलग तरीके से, कुछ एक कोशी हैं, कुछ बहुकोशी हैं, लेकिन इस टर्म को समझने से पहले एक कॉन्सेप्ट को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। एंड वो कॉन्सेप्ट क्या है? वो कॉन्सेप्ट ये है कि भाई हमें बहुत अच्छे तरीके से एक चीज पता लग गई कि पौधे कोशिका से बने थे, जंतु, क्या दोनों में कुछ फर्क था? बात यहाँ पे ये आई। और रॉबर्ट हुक को ये चीज कैसे भाई यहाँ पे क्या पता लगा? हमें पता है कि भाई जीव द्रव्य का टर्म जब आया था पता लग गया कि भाई ये जीवित है, ये मृत है। तो फिर जो रॉबर्ट हुक को दिखाई दी थी वो क्या थी? क्योंकि ना वो प्लाज्मा झिल्ली थी, ना वो कोशिका द्रव्य, ना वो केंद्रक, तो फिर रॉबर्ट हुक को क्या दिखाई दिया? पॉइंट यहाँ पे क्लिक करा किसी बच्चे के दिमाग में, आधे बच्चों ने आंसर दे दिया, मुझे पता है दे दिया होगा, है ना। अब ध्यान से सीखना। तो हमें पता है, देखो ये पौधे हैं, ठीक, ठीक है, यहाँ पे अब हमें पता है भाई पौधे भी किससे बने, कोशिका से, तो डायरेक्ट एक काम कर लेते हैं यार, कोशिका ही बना लो, इन सबको नहीं बनाते। अब ध्यान से सुनो, यहाँ लिख दिया मैंने पादप कोशिका, ठीक, यहाँ लिख दिया मैंने जंतु कोशिका, ओके।
पादप और जंतु कोशिका जो होती है भाई, पादप कोशिका, मैंने बोला दोनों किसमें आते हैं भाई? दोनों के दोनों आते हैं सजीव में, दोनों जीवित हैं भाई, पौधे भी सांस लेते हैं, चल नहीं सकते, इसका मतलब ये थोड़ा बोलेंगे सजीव नहीं है। अब यहीं पर हुआ क्या कि एक पादप कोशिका मैंने ये बना ली, ये मैंने क्या बनाया, अब आपको बहुत अच्छे से पता ही, मैंने स्ट्रक्चर बता बनाई थी, ठीक है। इसके अंदर ये मैंने बिंदु जैसी रचना मैंने यहाँ पे भी बना दी, यहाँ पे कोशिका द्रव्य बना दिया मैंने, यहाँ पर भी बना दिया। अच्छा, अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ रही हूँ कि बच्चे लोग मुझे ये बताओ, क्या ये दोनों अभी तक सेम है? बिल्कुल कुछ फर्क दिख रहा है इसमें? बच्चे बोलेंगे नो मैम। अच्छा, अब मैं बोलूंगी कि अब बताना क्या कुछ फर्क दिखा यहाँ पे, अब कुछ फर्क दिख रहा है क्या? चलो अब बताओ, अब कुछ फर्क दिख रहा है? बच्चे बोलेंगे यस मैम। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक येलो कलर की एक्स्ट्रा संरचना बन चुकी है, लेकिन मैंने यहाँ पे जंतुओं में नहीं बनाई। क्यों? क्योंकि ये जो संरचना है ये सिर्फ पादप कोशिका में मिलती है, जंतु में नहीं मिलेगी। और याद रखना, एक जीवित कोशिका जो होती है वहां पे आपकी प्लाज्मा झिल्ली, वहां पे केंद्रक और वहां पे कोशिका द्रव्य पाया जाता है। क्लियर? अब अगर हम बात करें पादपों की, तो ये संरचना पादप कोशिका में एक्स्ट्रा है कौन सी और इसका नाम क्या है? तो बेटा इसका नाम है सेल्यूलोज। आपकी सॉरी बेटा, ये कोशिका भित्ति है और ये बनी किसकी होती है? सेल्यूलोज की, यानी कि आपकी जो कोशिका भित्ति है, इंग्लिश में इसको बोल देते हैं हम लोग सेल वॉल, और ये बनी किसकी है? सेल्यूलोज की बनी हुई है। अब बच्चे बोलेंगे मैम ये सेल्यूलोज क्या है? तो बेटा ये भित्ति है, ये आप देख रहे हो अंदर प्लाज्मा झिल्ली है, कोशिका द्रव्य केंद्रक है। ये जो एक्स्ट्रा संरचना मैंने पादप कोशिका में बनाई है, ये क्या होती है? ये एक दीवार जैसी रचना होती है, बहुत ठोस सख्त ऐसी होती है, और इस संरचना का नाम होता है कोशिका भित्ति, और इंग्लिश में बोलते हैं सेल वॉल। और ये बनी किसकी होती है? इस सेल्यूलोज की। अब बच्चे बोलेंगे कि मैम फिर जंतु कोशिका में क्यों नहीं है? क्योंकि बेटा एक मनुष्य जो होता है इस सेल्यूलोज का पाचन नहीं कर सकता, क्योंकि उसके शरीर में वो एंजाइम नहीं पाए जाते। जबकि अगर हम बात करें यहाँ पर जैसे गाय हो गई, बकरी, ये सब सेल्यूलोज को पाचित कर पाते हैं, हम मनुष्य नहीं कर सकते। ठीक है, तो यहाँ पे जो पादप कोशिका थी उसमें ये कोशिका भित्ति संरचना मिल रही थी जो कि सेल्यूलोज से बनी हुई थी, और मनुष्य में कोशिका भित्ति नहीं मिलती है क्योंकि मनुष्य इस सेल्यूलोज का पाचन नहीं कर सकता, क्योंकि हमारे शरीर में वो एंजाइम नहीं मिल रहे जो इसका पाचन करेंगे। क्लियर है? अब सोचो बहुत ध्यान से। अब यहाँ पे आपको क्या सोचना है कि भाई यहाँ पे अब मैंने प्लाज्मा झिल्ली को हटा दिया, मैंने केंद्रक हटा दिया और यहाँ से कोशिका द्रव्य को भी हटा दिया। अब क्या बची? सिर्फ एक दीवार जैसी रचना दिख रही है। ठीक है, अच्छा मैं इसे क्या जीवित कोशिका बोलूंगी अब? यस और नो? क्या मैं इसे जीवित बोलूंगी? आप बोलोगे नो मैम। क्यों? क्योंकि जीव द्रव्य नहीं, और जीव द्रव्य क्या है? प्लाज्मा झिल्ली, कोशिका द्रव्य और केंद्रक, ये तो है ही नहीं यहाँ पे।
यहाँ पे सिर्फ ये दीवार जैसी रचना दिख रही है। और याद करो रॉबर्ट हुक को क्या दिखाई देती, सिंपल एक दीवार जैसी रचना, ठीक है। क्या उन्हें वहां पे ये इस तरीके से प्लाज्मा झिल्ली दिखाई दी? नहीं। क्या केंद्रक दिखाई दिया? नहीं। क्या कोशिका द्रव्य दिखाई दिया? नहीं। उन्हें सिर्फ एक दीवार जैसी रचना दिखाई दी थी। और आप सोचो कि भाई वो दीवार जैसी रचना किसकी थी? कोशिका भित्ति की। यानी कि एक मृत पादप कोशिका में क्या दिखता है? सिर्फ कोशिका भित्ति। और रॉबर्ट हुक को क्या दिखाई दी थी? वही कोशिका भित्ति दिखाई दी थी। क्या कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर है? बिल्कुल क्लियर। तो फटाफट से बढ़ते हैं गाइज यहाँ पर आगे। हाँ जी, अब बात यहाँ पे अटकी कहाँ कि जीव जो होते हैं, जितने भी जीव हैं, उनका शरीर बना कैसे होता है? क्या एक ही कोशिका से बने होते हैं अलग अलग? तो भाई यहाँ पे जीव अलग अलग निकले कि भाई कुछ जीव तो ऐसे होते हैं जो एक कोशिका से बने हैं, कुछ ऐसे होते हैं भाई जिनके शरीर में अलग अलग कोशिकाएं मिल रही हैं और अलग अलग कार्य वो कर रही हैं। तो वहीं पे ये चीज निकल गई कि एक कोशिकीय जीव और बहुकोशिकीय जीव। तो सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं एक कोशिकीय जीव कौन से होते हैं। हाँ जी, एक कोशिकीय जीव ये क्या है? यानी कि भाई जो एक कोशिका से बने हैं, सिंपल। तो एक कोशिका से बने हैं वो, यानी कि मतलब क्या कि देखो मैंने यहां से पेन उठाया और मैंने ये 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 क्या दूसरी लाइन मैंने वहां खींची? नहीं। तो एक कोशिका जीव वो जीव होते हैं जिनका शरीर एक ही कोशिका से बनता है और उसी एक कोशिका में वो सारे काम करेंगे। वो खाना भी इसी में खाएंगे, वो यहाँ पे भाई डाइजेस्ट करेंगे, उत्सर्जन यानी बेकार पदार्थों को भी यहीं से बाहर निकालेंगे, यानी कि वो जितनी क्रियाएं करेंगे वो एक कोशिका में ही करेंगे, तो वो एक कोशिका है। लेकिन अब कुछ ऐसे भी हैं जो एक कोशिका में नहीं कर सकते भाई, ठीक है। तो वहीं पे आ जाते हैं आपके कौन से जीव, वो होते हैं बेटा बहुकोशिकीय जीव, यानी कि मल्टी सेल्यूलर, ठीक है, यानी कि बहुकोशिकीय जीव। और बहुकोशिकीय जीव कौन से होते हैं? जो एक से ज्यादा कोशिका से क्या होते हैं, बने हुए होते हैं। सिंपल, क्या होते हैं? एक से ज्यादा कोशिका से क्या होते हैं, बने होते हैं। और इनमें हर क्रिया के लिए अलग अलग कोशिकाएं हैं, ठीक है। अब ध्यान से देखो, कोशिकाएं किसको बनाएंगी? ऊतक, ऊतक अंग और फिर अंग अंग तंत्र को। देखो अगर पूरी बॉडी में ब्लड सर्कुलेट होना है, चाहे श्वसन हो, पाचन हो, यानी कि हर किसी के लिए अलग अलग है, कोई एक कोशिका नहीं काम कर रही है, तो ऐसों को बोल देते हैं बहुकोशिकीय, ठीक है। कोशिका, कोशिका की खोज, जीव समझ आ गए। अब बताइए कोशिका के कुछ प्रकार भी होते हैं क्या? क्या एक ही तरीके से सब में कोशिका या अलग अलग तरीके से मिल रही है? कुछ डिफरेंस तो नहीं है कोशिका में कि भाई यहाँ तो ये संरचना मिल रही है, वहां नहीं मिल रही, ऐसा कुछ है? बिल्कुल है। तो वहीं पे टर्म आता है किसका बेटा? कोशिका के प्रकार का। और कोशिका होती है आपके दो प्रकार की, कितनी, कौन कौन से? तो नंबर वन की अगर हम बात करते हैं वो होती है प्रोकैरियोटिक। आप ध्यान से देख लीजिए, नंबर वन जो होती है वो होती है बेटा प्रोकैरियोटिक कोशिका, ठीक है। एंड सेकंड नंबर पे अगर हम बात करते हैं तो वो हो जाती है यूकैरियोटिक।
ठीक है, प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक क्या डिफरेंस था? तो अगर आपसे कोई पूछे कोशिका कितने प्रकार की है, तो आप सीधा बोलेंगे दो प्रकार की, एक प्रोकैरियोटिक एंड एक यूकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक ये मान लो कि भाई ये पुरानी और अविकसित हैं, ठीक है, ये कैसी हैं? पुरानी और अविकसित हैं, यानी कि भाई ये मान लो कि दो घर हैं, एक में तो कुछ नहीं है और एक में इतना सारा है कि भाई वो फूले नहीं समा रहे हैं। तो ये कौन है? प्रोकैरियोटिक अविकसित, यानी कि इनमें कुछ नहीं है। जबकि यूकैरियोटिक जो है ये है विकसित। और सबसे बड़ा डिफरेंस पता है इनमें क्या है? पता है क्या है? सबसे बड़ा डिफरेंस है यार इसमें न्यूक्लियस का, यानी कि केंद्रक का। पता है अब हमने बोला कि यूकैरियोटिक जो है भाई ये तो अच्छा खासा भरा हुआ घर है इनका, ठीक है, तो यहाँ पे तो केंद्रक है और इनमें केंद्रक नहीं होता है। तो सबसे बड़ा जो डिफरेंस है वो केंद्रक का आ जाता है कि भाई केंद्रक प्रोकैरियोट्स में तो नहीं मिल रहा है, वो यूकैरियोट्स में मिल रहा है। और याद रखना यहाँ पे यूकैरियोट्स में सारे के सारे कोशिका के अंग मिलेंगे, झिल्लीबद्ध कोशिकांग भी पाए जाएंगे, जबकि वहां पे झिल्लीबद्ध कोशिकांग नहीं मिलते। आप बोलोगे झिल्लीबद्ध क्या होता है? यानी कि कोशिकांग जो होते हैं एक झिल्ली से घिरे होते हैं, चारों तरफ उनके एक मेम्ब्रेन झिल्ली होती है, तो यहाँ पे नहीं होते और, और सारे कोशिकांग भी नहीं होते। तो चलो एक काम कर लेते हैं, फिर यहाँ पे थोड़ा जान ही लेते हैं प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में आखिर डिफरेंस क्या था। अच्छा, आपके अकॉर्डिंग सबसे पहला अंतर हमें क्या लिखना चाहिए? बिल्कुल गाइस, ये कैसे होते हैं? अविकसित होते हैं, जबकि यूकैरियोट कैसे होते हैं? ये तो विकसित होते हैं। ठीक है, आप एग्जाम में पूरे पूरे पॉइंट्स को लिखकर आएंगे कि भाई यूकैरियोटिक कोशिका विकसित कोशिकाएं हैं। ठीक, चलो सेकंड नंबर पे यहाँ पे अगर हम बात कर लेते हैं, सेकंड नंबर पे क्या आ जाता है गाइस कि आपका यहाँ पे पॉइंट आगे बढ़ जाता है कि भाई यहाँ पे केंद्रक क्या होता है? केंद्रक यहाँ पे नहीं पाया जाता, यानी कि अनुपस्थित, और अगर होगा भी तो उसका होना ना होना बराबर है, वहां पे तो मिलेगा ही मिलेगा। ठीक, अब एक चीज और, वो पॉइंट क्या है? अब एक पॉइंट ये आ जाता है बेटा यहाँ पर कि भाई जब केंद्रक यहाँ नहीं मिल रहा तो केंद्रक क्या जिन चीजों से मिलकर बन रहा होगा क्या वो यहाँ मिलेगा? अब आप बोलोगे मैम केंद्रक किन से मिलकर बना होता है, तो बेटा सब्र करो, आगे लेक्चर में पढ़ने वाले हो, अब ध्यान से। बिल्कुल कोशिकांग नहीं मिलते हैं यहाँ पे, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, राइबोसोम, अरे राइबोसोम की बात आ गई, याद करो राइबोसोम, कुछ याद आया? एक वही ऐसा कोशिकांग है जो यहाँ मिलता है, लेकिन वो भी पूरी तरीके से नहीं मिलता है, क्योंकि राइबोसोम खुद में दो तरीके से हैं, सेवेंटी एस और एक होता है एटी एस। सिर्फ सेवेंटी वाले यहाँ मिलते हैं और यहाँ पे तो सेवेंटी भी मिलेंगे और एटी भी मिलेंगे यार। क्लियर? तो सबसे पहली चीज यहाँ पे लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, आपके अंतःप्रद्रव्य जालिका कुछ नहीं मिलते हैं, वो सब वहां पे मिलेंगे। एक ट्रिक बताऊंगी अभी लास्ट में, आप समझ जाओगे। और यहाँ पे अगर हम प्रोकैरियोटिक की बात करते हैं तो यहाँ पे सिर्फ 70 एस राइबोसोम मिलते हैं। और याद रखना राइबोसोम ही सिर्फ एक ऐसा कोशिकांग है जो प्रोकैरियोट्स में मिलता है और कुछ नहीं मिलता यार यहाँ पे, ठीक है। जबकि यूकैरियोट्स में 70 एस और 80 एस दोनों तरीके से मिलेंगे। अब कुछ बच्चों के मन में यहाँ पे ये सवाल होगा कि मैम 70 एस और ये 80 एस है क्या, तो इसका भी सब्र करना पड़ेगा, जब पार्ट टू आएगा उसमें चीजें क्लियर हो जाएंगी आखिर ये है क्या। अभी सिर्फ इतना जानो कि ये राइबोसोम के प्रकार हैं, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे ये चीज क्लियर हुई अभी आपकी। अब अगर हम बात करते हैं एग्जाम्पल की, तो उदाहरण क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, तो बिल्कुल आप यहाँ पे लिखेंगे प्रोकैरियोटिक में सभी प्रकार के जैसे जीवाणु, ठीक है, जीवाणु हो गए, यहाँ पे आपका माइकोप्लाज्मा, ठीक है, आपकी नील हरित शैवाल, वो सब इसी के एग्जाम्पल हैं। जबकि अगर यूकैरियोटिक की बात करें, सब बच्चों को पता है कि पौधे और सभी प्रकार के जीव जंतु, पौधे और सभी जीव जंतु जो होते हैं वो किसके, यूकैरियोट के एग्जाम्पल हैं। इतनी चीज क्लियर है। चलिए, तो कोशिका समझ आ चुकी है, कोशिका की खोज, कैसे जीव बने, क्या एक से अलग अलग, ये समझ आ चुका है। अब ये भी जान चुके हैं अलग अलग प्रकार से भी होती है। अब बारी है कोशिका को थोड़ा ध्यान से और डिटेल में पढ़ने की। तो भाई हमने देखा था क्या कि भाई कोशिका जो होती है उसमें जीव द्रव्य जो होता सबसे पहले प्लाज्मा झिल्ली था, केंद्रक और कोशिका द्रव्य। तो चलिए फिर यहाँ पे हम शुरू करने जाएंगे प्लाज्मा झिल्ली को, लेकिन ट्रिक भी बतानी है, भूल गए। चलो अच्छा, तो भाई यहाँ पे एक ट्रिक है क्या कि ये देख रहे हो प्राचीन आ को ला के, ये क्या लिखा हुआ है? तो बेटा ये याद रखने की ट्रिक है कि प्राचीन, ठीक है, यानी कि इसको आप याद पहले बोलोगे ऐसे कि प्राचीन आंटी को ला के मारी गोली, इसको ऐसे याद रखना है। अब पॉइंट्स कैसे याद रखने हैं? प्राचीन प्रोकैरियोटिक कैसी है? पुरानी है। आधुनिक यूकैरियोटिक कैसी है? नई विकसित है। को से क्रोमोसोम, ठीक है, वहां पे कितना होता है you prokaryotes में, प्रो में एक होगा जबकि यूकैरियोट्स में अलग अलग होते हैं। ला से लाइसोसोम, प्रोकैरियोट्स में नहीं मिलेगा कोशिकांग क्योंकि जबकि यूकैरियोट्स में मिलेगा। के से केंद्रक, प्रोकैरियोट में नहीं मिलेगा, यूकैरियोट में मिलेगा। हाँ जी, मां से माइटोकॉन्ड्रिया, ये भी सिर्फ यूकैरियोट में मिलेगा, प्रोकैरियोट में नहीं। री से रिक्तिका एंड लास्ट है गोली, गोली से होता है गोल्जी का, ये जिसको हम गोल्जी बॉडी या गोल्जी उपकरण भी कह देते हैं। तो ट्रिक तो समझ आ गई, चलो फिर आगे आओ। हाँ जी, प्लाज्मा झिल्ली क्या होती है भाई? कोशिका का सबसे बाहरी आवरण अगर हम बात करें, ठीक है, तो ये सबसे बाहरी आवरण होता है। और ये पता है प्लाज्मा झिल्ली होती कैसी है? इसको कोशिका कला भी कह देते हैं। ये बहुत लचीली होती है, पता है तुम्हें, बहुत ज्यादा लचीली होती है। और साथ ही साथ ये बनी होती है किस किस की? ये बनी होती है लिपिड तथा प्रोटीन की, किसकी बनी होती है? लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि प्लाज्मा झिल्ली कैसी होती है? हम बोलेंगे भाई लचीली होती है। किसकी बनी होती है? लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है। और करती क्या है? तो बेटा ध्यान से सीखना, कोशिका के अंदर कुछ चीजें आएंगी, कुछ चीजें बाहर जाएंगी, तो वो इसी से होकर जाती हैं, है ना। अब यहाँ पे ये क्या होती है? ये होती है आपकी वर्णात्मक या चयनात्मक पारगम्य झिल्ली, यानी कि मैं बोल रही हूँ भाई वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली, ठीक है। अब बोलोगे मैम ये झिल्ली क्या है? तो बेटा ध्यान से सुनना, झिल्ली ना आपकी चार तरीके से आप यहाँ पे देखने वाले हो, ठीक है, तो आप कंफ्यूज ना हो, मैं पहले ही बता देती हूँ। चार तरीके से झिल्ली है। एक होती है पारगम्य, ठीक, इसको नोट डाउन कर लेना। एक होती है अपारगम्य, नंबर तीसरे पे आ जाती है यहाँ पे कौन सी गाइस, यहाँ पर आ जाती है, एक होती है अर्धपारगम्य एंड लास्ट में एक होती है वर्णात्मक पारगम्य, ठीक है, क्लियर है। पारगम्य क्या होता है बेटा कि ये झिल्ली है, यहाँ पे ये सारे अणु थे, इसने तीनों को तीनों को परमिशन दे दिया आ जाओ, यानी कि पारगम्य कौन से झिल्ली के भाई इस आप इसके तरफ आ सकते हो, यानी कि पारगम्य झिल्ली मतलब यहाँ के अणु यहाँ आ सकते हैं, यानी कि भाई सारी चीजें जा सकते हैं। पारगम्य क्या है कि जिसके आर पार जाया जा सके, यानी कि ये किसी को नहीं रोकेगी। अपारगम्य कैसे है कि भाई ये सारे अणु ये इधर आना चाहते हैं लेकिन किसी को जाने नहीं देती। अर्धपारगम्य यहाँ पे बहुत सारे क्या है अणु है, लेकिन ये सिर्फ किसको परमिशन दे रही है, जल के अणुओं को। और वर्णात्मक पारगम्य ये, ये तो बड़ी भाई सख्त टाइप है, कैसी है कि मैं मैं सबको जाने नहीं दूंगी, ये गुस्से वाली आंटी होती है ना उसकी तरह, सबको नहीं जाने देगी, कुछ ही अणुओं को, ठीक है भाई जो इसके लिए अच्छे होंगे है ना, कुछ ही अणुओं को अंदर आने देगी, कुछ ही को बाहर जाने देगी, इसकी परमिशन के बिना कोई नहीं आ सकता। और प्लाज्मा झिल्ली आपकी वर्णात्मक या इसको हम चयनात्मक पारगम्य भी कहते हैं, कुछ इस तरीके से ही है। ओके है, तो ध्यान से देखो भाई, सबसे पहले यहाँ पे ये बाहर वाली जो आप देख रहे हो सेल मेम्ब्रेन, इसी को हम लोग पढ़ रहे हैं। और कोशिका के अंदर क्या करते हैं भाई, चीजों को आने और जाने देती है। क्लियर। ये किसकी बनी होती है, लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है। ये कुछ इस तरीके से होती है, आप देख सकते हो गाइस यहाँ पे लिपिड इस तरीके से, प्रोटीन इसमें धसी है। जैसे खा रहे हैं हम लोग रसगुल्ला और उसमें चाशनी होती है ना, रसगुल्ला आधा डूबा है आधा बाहर, इस तरीके से कुछ, तो ये प्रोटीन्स इसमें इस तरीके से ही धसी होती हैं। ओके, अब यहाँ पे प्लाज्मा झिल्ली, यहाँ पे बेटा दो तरीके से आप क्रिया पढ़ने वाले हो, कौन कौन सी क्रियाएं पढ़ने वाले हो। नंबर वन विसरण। विसरण की जो क्रिया होती है, अच्छा किसी को कुछ आइडिया है कि कैसी है यहाँ पे? तो बेटा विसरण जो होता है, सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ, ये गैसों में होता है।
इसमें होता है गैसों में होता है। तो गैसों में कैसे? तो बेटा दो ही गैसें होती है, एक होती है कार्बन डाइऑक्साइड, एक होती है O2। तो समझ जाओ भाई यहाँ पे कि कोशिका के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन अंदर और बाहर जो करेंगे वो इस विसरण की क्रिया के जरिए करेंगे। क्लियर? और ये इसमें, इसमें किसी झिल्ली की आवश्यकता नहीं होती है। क्या नहीं होती है बेटा? कोई झिल्ली की आवश्यकता यहाँ पे नहीं होती है। और साथ ही साथ ये सिर्फ गैसों में होगा। विसरण का मतलब बच्चे पूछते हैं क्या होता है, मैं सिंपल बोलूंगी फैलाव होता है। और याद रखना इसकी जो भाई गति होती है उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की तरफ होती है। कहाँ होती है? उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की तरफ। ठीक है, अब सोचो अगर सेल के हमारी, हमारी, हमारी बॉडी के लिए कौन सी गैस जरूरी है? ऑक्सीजन। लेकिन ज्यादा हो गई कार्बन डाइऑक्साइड तो वो कहाँ आएगी भाई? शरीर से बाहर ही तो निकलेगी, तो कहाँ से जा रही है? ज्यादा से कम की तरफ। चलो भाई ये बात विसरण हो गई। लेकिन सेकंड आ जाता है परासरण, और ये पता है किसमें होता है? ये होता है जल के अणुओं में। क्लियर? किसमें? जल के अणुओं में होता है। अब होगा कैसे? तो बेटा यहाँ पे सबसे पहले सोचो, एक मैं आपको बता देती हूँ, ये भी ना याद रखना, लेकिन यहाँ पे झिल्ली की आवश्यकता है। और जल के अणु की गति किसमें होगी? बिल्कुल अर्धपारगम्य झिल्ली में, याद रखना यहाँ पे ये चीज। ठीक, तो झिल्ली बना दें, ये बना दी हमने झिल्ली। अच्छा, चाशनी सभी ने बनाई है घर में, मिठाइयां कभी ना कभी तो बनी होंगी। तो होता क्या है गाइज यहाँ पे कि जो चाशनी होती है, अब सोचो मैंने यहाँ पे क्या करा, मैंने यहाँ पे पानी कम कर दिया है, ठीक है, और मैंने चीनी बहुत ज्यादा कर दिया यहाँ पे, ये बहुत ज्यादा कर दी, भर दी, ठीक है, बहुत ज्यादा चीनी है यहाँ पे। लेकिन मैंने यहाँ पे क्या करा, मैंने यहाँ पे पानी को बहुत ज्यादा कर दिया है और चीनी भी कम कर दिया। अब सोचो चाशनी कौन सी गाढ़ी बनेगी भाई, जहां पानी कम है और चीनी ज्यादा है। अब मैंने क्या बोला, ये परासरण की क्रिया कहाँ होती है? ये भी उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की तरफ होती है। तो ज्यादा पानी की मात्रा ज्यादा कहाँ है? उधर, तो पानी कहाँ जाएगा? कम की तरफ। तो यहां से ये आने लगता है इस तरफ। सिंपल, ये है परासरण। और ये दोनों क्रिया आपकी कहाँ हो रही है भाई? कोशिका में परासरण और विसरण। विसरण हो रहा है गैसों में, परासरण हो रहा है जल में। क्लियर? देखा कितने इजी तरीके से आप यहाँ पे प्लाज्मा झिल्ली को समझ गए। अब सेकंड कौन आएगा दूसरे नंबर पे? बिल्कुल गाइस केंद्रक। और केंद्रक कौन है? कोशिका का, ठीक है, कोशिका का नियंत्रण कक्ष होता है। क्यों? क्योंकि भाई एक कोशिका में जितनी भी चीजें हो रही है उस पर कंट्रोल कर रहा है ये। अब यहीं पर केंद्रक जो होता है गाइज, ये चार प्रकार के संरचनाओं से मिलकर बना होता है। अब कौन कौन सी है तो मैं आपको बता देती हूँ। देखो सबसे पहले अगर मैं बात करूं नंबर वन पे केंद्रक झिल्ली आता है, इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। सेकंड नंबर पे आ जाता है केंद्रक द्रव्य, इसको बोला जाता है न्यूक्लियोप्लाज्म। नंबर तीसरे पे आते हैं बेटा ये केंद्रिका, ठीक है, इसको बोलते हैं न्यूक्लियोलस, जिसकी खोज फोंटाना ने की थी। और नंबर फोर्थ पर आता है क्रोमेटिन धागे, और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट। अब बोलोगे मैम एक नाम और भी तो लिखा है, तो बेटा ये मान लो कि ये लग गया साथ में, कैसे कि भाई बाहर वाली जो आप देख रहे हो ये क्या है, केंद्रक झिल्ली है, और बीच में देख रहे हो यहाँ पे छेद है, यही है केंद्रक छिद्र। तो कोशिका से केंद्रक में, केंद्रक से कोशिका में जो भी चीजें आएंगी वो इसी के जरिए जाती हैं। भाई कोई तो दरवाजा चाहिए। तो यहीं पर सबसे पहले इनकी संरचनाओं के बारे में पढ़ेंगे। केंद्रक झिल्ली बेटा क्या है, ये सबसे बाहरी आवरण है। हाँ जी, क्या होता है, बिल्कुल सबसे बाहरी आवरण होता है जो क्या कर रहा है, केंद्रक की रक्षा कर रहा है। सिंपल सा काम। सेकंड पार्ट केंद्रक द्रव्य। तो बेटा केंद्रक द्रव्य क्या है, केंद्रक द्रव्य होता है जहां पे केंद्रिका प्लस आपके क्रोमेटिन धागे, ठीक है, केंद्रिका प्लस क्रोमेटिन धागे, ये दोनों के दोनों पड़े होते हैं। ध्यान से देखो, ये अंदर ग्रीन कलर का जो दिख रहा है ना आपको, ये क्या है, केंद्रक द्रव्य, और इसी में तो पड़े हैं, ये केंद्रिका, ये धागे, सिंपल जेली जैसा होता है ये। अब आगे आ जाओ केंद्रिका, इसकी खोज फोंटाना ने की थी, और पता है ये क्या करती है, ये आर आर एन ए को बनाती है और प्लस साथ ही साथ प्रोटीन को बनाती है। क्लियर? और इन दोनों से मिलकर कौन बनता है, राइबोसोम। सिंपल। हाँ जी, कौन बन रहा है, बिल्कुल राइबोसोम बन रहे हैं। ठीक है, अब सोचो ये राइबोसोम को बना रही है, ठीक, तो इस राइबोसोम की फैक्ट्री कौन है, केंद्रिका, बिल्कुल। और इसको जाना जाता है, ठीक है, किसके नाम से, कि भाई राइबोसोम की फैक्ट्री। क्यों? क्योंकि ये बनाती है किसको भाई, R R N O plus protein, और इनसे ही मिलकर बने होते हैं राइबोसोम। तो राइबोसोम कौन बना रहा है, केंद्रिका बना रही है, है ना। अब आता है सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, एंड वो है क्रोमेटिन धागे। तो केंद्रक के अंदर यार हम लोगों ने देखा कि बिल्कुल धागे जैसी रचनाएं पड़ी हुई थी, ठीक है। एक्चुअल में ये ना आपको लगे वो बहुत उलझे हुए धागे हैं, ये वो उलझे हुए नहीं होते, आसानी से पकड़ के अलग कर सकते हो। और ये जो आपको धागे इस तरीके से दिख रहे हैं, एक्चुअल में ये क्या है, धागे नहीं है, ये है तो डीएनए ही। लेकिन ये धागों के रूप में कब तक होता है, जब तक कोशिका विभाजन, ठीक है, जब तक कोशिका विभाजन नहीं होता, जैसे ही ये जो क्रोमेटिन धागे यहाँ पे सेल डिवीजन होगा, यानी कि कोशिका विभाजन होगा, वहां पे क्या होगा, ये जो होते हैं डीएनए ले लेता है कुछ इस तरीके से संरचना, यानी कि बन जाता है क्रॉस टाइप में, ये देखो ऐसे। और जब ये ऐसे क्रॉस टाइप में बन गया तो क्या मैं इसको ये शेप दे सकती हूँ या नहीं दे सकती, बताइए। दे सकते हैं बिल्कुल। और जब तक ये धागों के रूप में होता है तो हम इसको बोलते हैं क्रोमेटिन धागे, लेकिन जैसे ही क्रोमोसोम की फॉर्म में आ जाता है इस वाली संरचना में, तब हम इनको बोल देते हैं, यानी कि एक्स वाली संरचना में कि क्रोमोसोम, और हिंदी में इसको बोल देते हैं गुणसूत्र। तो सबसे पहले क्रोमेटिन धागे जो आपको दिख रहे हैं पीछे इस तरीके से पड़े होते हैं, और जैसे ही हो जाता है सेल डिवीजन तो ये आ जाते हैं कुछ इस तरीके संरचना में। और ये कोई नई चीज नहीं है, डीएनए ही है। तो होता क्या है, कोशिका, कोशिका के अंदर केंद्र, केंद्र के अंदर ये क्रोमोसोम बनते हैं। अब आपको पता लग चुका है एस डायरेक्ट नहीं होते हैं, पहले धागे होते हैं, कोशिका विभाजन, तब ये बन रहे हैं अंदर डीएनए। अब बच्चे बोलेंगे मैम यहाँ पे ये फर्क क्या होता है, काफी बच्चों का सवाल है मैम ये फर्क क्या होता है। तो बेटा एक डीएनए जो होता है, देखो सबसे पहले क्रोमेटिन धागे, वो भी डीएनए ही है, लेकिन केंद्रक में डीएनए धागों के रूप में तब तक पड़ा है जब तक कोशिका विभाजन नहीं हो रहा। जैसे ही कोशिका विभाजन है वो क्रोमेटिन धागे जो हैं वो किसमें आ जाते हैं, गुणसूत्र के फॉर्म में आ जाते हैं। गुणसूत्र के फॉर्म में आते ही, यानी कि जो एक्स वाई संरचना में आते हैं हम उनको गुणसूत्र कहते हैं, और ये आनुवंशिक सूचनाओं के वाहक होते हैं, यानी कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में चीजों को, लक्षणों को पहुंचाने में मदद कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या होती है, जीन उपस्थित होती है। अब बच्चे बोलते हैं मैम जीन क्या होता है, तो बेटा एक डीएनए ये है, मैंने बोला इसका छोटा सा पार्ट जीन है। तो जीन क्या है, डीएनए के क्रियात्मक खंड को हम क्या बोलते हैं, जीन कहते हैं। सिंपल, क्लियर। और जीन क्या करते हैं, लक्षणों का निर्धारण करते हैं। तो बिल्कुल गुणसूत्र ये भी कोई नई चीज नहीं है, डीएनए ही है, डीएनए के अंदर है छोटा पार्ट, जीन हो गया, सिंपल। क्या चीज है, क्लियर है? अच्छा क्लियर है तो क्वेश्चन पूछ लूं फिर। चलो आज, अच्छा जितना मैंने पढ़ाया मैं कुछ क्वेश्चंस पूछने वाली हूँ एंड आप लोग मुझे आंसर दोगे। चलो क्वेश्चन लेकर आऊंगी, ज्यादा टाइम नहीं लेना है। एंड फर्स्ट क्वेश्चन गाइज आपके सामने है। अच्छा प्रोकैरियोटिक कोशिका केवल एक कोशिका अंग है, आप किस पे क्लिक करेंगे, क्या mitochondria, ribosome, plastid, lysosome? And मैंने बताया था तो सो प्लीज जल्दी से आंसर दो। एंड सभी बच्चे बहुत अच्छे से आंसर देंगे क्योंकि आप सब बहुत अच्छे से पढ़ते हैं, I know. जल्दी से क्या आंसर होगा, इसमें ज्यादा टाइम तो लेना ही नहीं है। अच्छा क्या आंसर होगा कि भाई प्रोकैरियोटिक कोशिका का केवल एक कोशिकांग होता है। अच्छा इतना टाइम काफी है बेटा। प्रोकैरियोटिक मैंने बोला ये वो घर है जहां कुछ नहीं और यहाँ पे सिर्फ राइबोसोम है, तो बिल्कुल राइबोसोम, बाकी नहीं होंगे। Answer option number B. Okay, एक और नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, एक बार और चलिए। नेक्स्ट है, लिपिड और प्रोटीन से बनी होती है कौन? हाँ जी भाई, यहाँ पे पूछ रहे हैं कि कौन बनी होती है यहाँ पे, बताइए। क्या वो प्लाज्मा झिल्ली है? क्या वो बेटा यहाँ पे अगर हम बात कर रहे हैं कि भाई, हाँ जी भाई जल्दी से बताओ कौन है, अंतर्प्रद्रव्य जालिका, राइबोसोम या फिर इनमें से कोई नहीं, क्या हो सकता है जल्दी से। चलिए बिल्कुल बेटा, लिपिड और प्रोटीन से कौन बनी होती है, ये तो मैंने आपको बताया था, लिपिड प्लस प्रोटीन, इससे कौन, या भाई ये कौन बनी होती है? बिल्कुल लिपिड और प्रोटीन से जो बने होते हैं गाइस यहाँ पे, वो बनी होती है हमारी प्लाज्मा झिल्ली, ठीक है। कौन बनी होती है? बिल्कुल प्लाज्मा झिल्ली बनी होती है, यानी कि आंसर क्या हो सकता है? बिल्कुल आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। ओके चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन, धागे के समान बना जाल की संरचना क्या होती है? क्या वो कोशिका द्रव्य है, क्या वो तारक केंद्र है, क्या वो क्रोमेटिन है या फिर केंद्रक? ध्यान से सोचो और मुझे बताओ जल्दी से आंसर यार, क्या आंसर है, जल्दी से सोचिए क्या हो सकता है भाई। धागे से बनी जाल की रचना क्या हो सकती है? मैंने बताया था उलझे हुए होते हैं लेकिन हम इनको आसानी से पकड़ के अलग कर सकते हैं। तो चलिए आ जाइए बेटा, धागे से बने जाल की संरचना क्या हो जाएगी? देखो कोशिका द्रव्य, नो, ना ही तारक के, बिल्कुल केंद्रक के अंदर क्रोमेटिन धागे होते हैं, तो ये क्रोमेटिन धागे, यानी कि आंसर ऑप्शन नंबर सी। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ जी बताइए, पादप कोशिका भित्ति डैश से बनी होती है, किससे बनी होती है यार? क्या सेल्यूलोज से, चूना, प्रोटीन या फिर प्लास्टिड? क्या है तो फटाफट से बताइए जल्दी से जल्दी से जल्दी से, क्या हो सकता है? मैंने बताया था वैसे यार, इसको गलत मत करना बिल्कुल भी, अगर आप गलत करोगे ना तो मतलब मुझे लगेगा यार बच्चे ने कहाँ पॉइंट नहीं समझा, तो इसको बहुत अच्छे से देना है। देखिए आंसर, टाइम अप, इतना टाइम काफी है यार। तो पादप कोशिका भित्ति जो होती है वो डैश से किससे बनी होती है? बिल्कुल मैंने बताया था सेल्यूलोज से, आंसर ए है। तो कितने बच्चों को सही था यार, जल्दी से बताओ कितने बच्चों को सही था? अरे बहुत सही। चलिए अच्छा, तो ये लास्ट क्वेश्चन पूछ रही हूँ, कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन किस प्रक्रिया से कोशिका झिल्ली यानी कि प्लाज्मा झिल्ली इसको कहते हैं, कोशिका कला भी कहते हैं, उसके आर पार जा सकते हैं? अच्छा चार ऑप्शन दिए हैं, छानन, विसरण, निस्तापन और विस्थापन। आप किस ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे, यानी कौन सा ऑप्शन सही चुनेंगे बताइए।
जल्दी से सोचिए सोचिए सोचिए। चलो तो बेटा कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन किस प्रक्रिया से कोशिका झिल्ली, भाई बताया था गैसों किसमें होती है, विसरण की क्रिया में होती है। बिल्कुल आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाता है यहाँ पर, क्लियर है। चलिए तो भाई ये थे आपके क्वेश्चन। तो आई होप आज के जो टॉपिक पढ़े वो समझ आए, और याद रखिएगा इसका जो पार्ट टू आएगा उसमें आप क्या देखने वाले हो, सारे के सारे कोशिकांग, यानी कि सारे कोशिकांग एक ही क्लास में कवर। तो बहुत अच्छा मौका है, बहुत अच्छे से पढ़िए, अपनी रेगुलर क्लासेस को टाइम से लेते रहें, अपनी एक भी क्लास मिस ना करें, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मिलते हैं पार्ट टू में सारे के सारे कोशिकांगों के साथ और कुछ इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care guys.